हेलो स्टूडेंट, आज हम पढ़ते हैं shant ras. shant ras की परिभाषा और इसके उदाहरण। शान्त रस का स्थायी भाव होता है निर्वेद। अब हम इसकी परिभाषा पढ़ते हैं, इसकी परिभाषा कैसे लिखते हैं। इसकी परिभाषा लिखते हैं, जब निर्वेद नामक स्थायी भाव विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग करता है तब शान्त रस की निष्पत्ति होती है। उसका उदाहरण है, मन मस्त हुआ फिर क्यों डोले, हीरा पायो गांठ गठियायो, बार बार बांको क्यों खोले। इसका स्पष्टीकरण है, स्पष्टीकरण है इस पद में स्थायी भाव निर्वेद है। कौन सा स्थायी भाव है? निर्वेद। ईश्वर विषय तथा कवि आश्रय हैं। ईश्वर भक्ति व सुलभ वातावरण उद्दीपन है। उद्दीपन कौन सा है? ईश्वर भक्ति व सुलभ वातावरण उद्दीपन है तथा ईश्वर की भक्ति में लीन होना, धन्यवाद करना आदि अनुभाव हैं। प्रसन्नता, विस्मय आदि प्रकट करना संचारी भाव हैं। अतः यहाँ शान्त रस उपस्थित है। कौन सा रस उपस्थित है? शान्त रस। अगले उदाहरण हम इसका पढ़ते हैं। अगला उदाहरण है, जब मैं था तब हरि नहीं, अब हरि है मैं नहीं, सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही। इसका अर्थ है जब मैं था तब हरि नहीं, यानी कि जब मेरे अंदर अहंकार की भावना थी, मेरे अंदर अहंकार था, तब हरि नहीं, तब मुझे ईश्वर प्राप्त नहीं हुए। अब हरि है मैं नहीं, अब मुझे ईश्वर प्राप्त हो गए, मैं नहीं, और मेरे अंदर अहंकार की भावना नहीं है। सब अंधियारा मिट गया जब दीपक देखा माही, यानी कि सब अज्ञान रूपी अंधियारा मिट गया है किसके? ज्ञान रूपी प्रकाश से। ये जो लिखा है, ये लिखा है कबीरदास ने। इसमें इसका स्पष्टीकरण है, यहाँ स्थायी भाव कौन सा है? निर्वेद। और रस इसमें है शांत। आलंबन है चिंता एवं संसार की मोहमाया से मुक्ति। संचारी भाव है हर्ष, स्मृति, शांति आदि। अनुभाव शांति है। इसका दूसरा उदाहरण पढ़ते हैं। बड़े हुए तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंछी को छाया नहीं, फल लागे अति दूर। इसका अर्थ है बड़े हुए तो क्या हुआ, यानी कि तुम बड़े हुए तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, जैसे एक पेड़ का खजूर बहुत बड़ा होता है, पंछी को छाया नहीं, वो पंछी को भी छाया नहीं दे सकता है क्योंकि उसकी छाया बहुत कम होती है। फल लागे अति दूर, और उसके फल भी बहुत दूर लगते हैं। इसका स्पष्टीकरण समझते हैं। इसका स्पष्टीकरण है स्थायी भाव, इसका निर्वेद है। रस यहाँ कौन सा है, शांत है। आश्रय हम और कवि हैं। विषय संसार है। अतः मैं आशा करता हूँ कि आपको शांत रस अच्छे समझ में आया है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें। जय हिंद, मिलते हैं अगली वीडियो में।